हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए HRTC Conductor से रिगार्डिंग जो हमारी ये सीरीज चल रही है, इसमें आज हम जो है नेक्स्ट जो वीडियो आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं उसमें ये जो टॉपिक है वो है पर्सनल हाइजीन। आज हम पर्सनल हाइजीन से संबंधित टॉप 25 क्वेश्चनों को यहाँ डिस्कस करेंगे जो आपके आने वाले Conductor Exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इससे पहले आपको पता होगा कि हमने अपने चैनल पर पाँच या छः वीडियोस जो है Conductor Exams से रिलेटेड अपलोड कर दी है, तो आप उन सभी वीडियो को हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उनका लिंक दे दूंगा, वहां से उन्हें दे सकते हो। तो हमने जीपीएस सिस्टम पे और HRTC website पे और फर्स्ट एड जो आपके फर्स्ट एड के जो वीडियोस हमने अपलोड की है और उसके अलावा भी हमने और वीडियोस अपलोड की है, और आप HPGK की वीडियोस भी हमारे जो चैनलों से दे सकते हो, क्योंकि आपको पता है कि HPGK का बहुत बड़ा रोल इन एग्ज़ाम में रहने वाला है, क्योंकि यही जो है आपकी मेरिट को बनाएंगे और यहाँ से आपकी मेरिट बिगड़ेगी भी। अगर आपके HPGK के क्वेश्चन ठीक नहीं होते हैं तो आपका मेरिट में आने के चांस बहुत कम हो जाते हैं। तो इसीलिए आप अपना जो जीके है उसे भी स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, क्योंकि ये आपकी बहुत हेल्प करेंगे। तो चलिए आज की ये वीडियो हम शुरू करते हैं, जिसमें हम पर्सनल हाइजीन से संबंधित जो है महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चनों को डिस्कस यहाँ करेंगे। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है वर्ल्ड हैंड जो है वर्ल्ड हैंड हाइजीन दिवस कब मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड हैंड हाइजीन दिवस मनाया जाता है हर साल 5 मई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्यक्तिगत स्वच्छता के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं, यानी कि व्यक्तिगत स्वच्छता के पर्सनल हाइजीन के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं। पर्सनल हाइजीन में जो है सबसे पहले चीज़ आती है आपकी, यदि आप अच्छा, अच्छी नींद लेते हो, अच्छा खाना पीना आप खाते हो और अपनी जो त्वचा है स्किन का अच्छे ढंग से ख्याल रखते हो और अपने बालों और दांतों को अच्छी तरह से उनकी देखभाल करते हो और साफ़ सफाई करते हो, तो ये आपकी व्यक्तिगत स्वच्छता में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तम स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, यानी कि एक उत्तम स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है आपका शारीरिक स्वच्छता और वातावरणीय स्वच्छता, यानी कि एक जो सही वातावरण के लिए आपके पास यदि आपको स्वस्थ मनुष्य उसे कहा जाता है, यदि उसका जो शारीरिक स्वास्थ्य ठीक है और उसका वातावरण भी अच्छा है तो उस, तो उसका जो स्वास्थ्य है वो उत्तम माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्वच्छ भारत अभियान कब से शुरू किया गया था। स्वच्छ भारत जो अभियान है ये शुरू किया गया था महात्मा गांधी के डेढ़ सौवें जन्म दिवस पर ये स्वच्छ भारत अभियान शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाइजीन शब्द हाइजिया यानी कि हाइजिया से लिया गया है, जिसका अर्थ है, यानी कि हाइजीन जो ये शब्द है ये हाइजिया से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है अच्छी तरह से रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार साबुन से हाथ कितनी देर तक धोने चाहिए? आपको पता होगा कि कोविड के टाइम में हमें ये टेक्निक कई बार हमने यूज़ की होगी कि अपने हाथों को अच्छी तरह से किस प्रकार धोना है। तो यही जो है आपके विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी बताया है कि साबुन से हमें कितने देर तक हाथ धोने चाहिए, तो हमें 20 से 30 सेकंड तक ये अपने हाथ धोने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक योग्य सैनिटाइज़र में कितना प्रतिशत अल्कोहल होना चाहिए? यानी कि एक योग्य जो सैनिटाइज़र किसे माना जाता है, यदि जो है एक सैनिटाइज़र में जो अल्कोहल की मात्रा 60% से 70 के बीच में हो, हो तो उसे योग्य सैनिटाइज़र माना जाता है, तो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत स्वच्छता किसमें सहायता करती है? यानी कि व्यक्तिगत जो पर्सनल हाइजीन जो होता है वो किसमें सहायता करता है? तो व्यक्तिगत जो स्वच्छता होती है वो मदद करती है आकर्षक व्यक्तित्व के निर्माण में। यदि आपकी जो पर्सनल हाइजीन जो है आपका अच्छा होगा तो आपकी जो पर्सनैलिटी होगी, आपका शरीर स्वस्थ होगा, आपकी पर्सनैलिटी जो है बहुत अच्छी होगी, तो आपके व्यक्तित्व का ये निर्माण करने में ये काफ़ी मदद करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस हर साल कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हेल्थ डे हर साल कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हेल्थ डे जो है हर साल मनाया जाता है 7 अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइजीन शब्द किस देश से लिया गया है? यानी कि हाइजीन जो ये शब्द है एक ग्रीक ग्रीक भाषा का एक शब्द है और ग्रीक देश से ये लिया गया है और इसका जो मतलब होता है हाइजीन का ग्रीक में, तो ग्रीक की देवी के नाम पर ये हाइजीन शब्द लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनीमिया मुख्यतः किसकी कमी के कारण होता है? जो एनीमिया होता है ये मुख्यतः किसकी कमी के कारण होता है? तो आपको पता है कि एनीमिया जो है वो हीमोग्लोबिन की कमी यदि हमारे शरीर में हो जाए तो एनीमिया के शिकार हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया किस मच्छर के काटने से होता है? मलेरिया जो है आपको मादा एनाफिलीज जो मच्छर होती है यदि वो काट ले तो उसके कारण मलेरिया क्या मलेरिया हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स की फुल फॉर्म क्या है? तो ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली कई बार इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है, तो कंडक्टर के एग्जाम में भी ये पूछी जा सकती है। तो एड्स की फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, यानी कि एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दिन में व्यक्ति को औसत कितनी नींद लेना आवश्यक होता है? तो हमने ऊपर पढ़ा है कि व्यक्तिगत जो हाइजीन के लिए यानी कि व्यक्तिगत स्वच्छता के लिए और व्यक्ति के सही जो शरीर के लिए जो है आपको पता है कि एक व्यक्ति की औसत नींद जो है 6 से 8 घंटा होनी ही चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदूषित या गंदा पानी पीने से कौन सा रोग हो जाता है? यानी कि प्रदूषित और गंदा पानी पीने से जो है आपको पता है कि लीवर संबंधी हमें समस्याएं हो जाती है, जैसे कि पीलिया का शिकार हो सकता है, जॉन्डिस का शिकार हो सकता है और हैज़ा जैसी बीमारियां भी गंदे पानी से लग सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समय व्यक्ति का रक्तदाब कितना होता है? ये यानी कि यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं कि एक जो व्यक्ति है उसका जो सामान्य जो रक्तदाब होता है यानी कि ब्लड ब्लड प्रेशर होता है वो होता है वन ट्वेंटी बाई एटी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? यानी कि विटामिन बी की कमी से जो होने वाला रोग है वो है बेरी बेरी रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान होता है, यानी कि एक मनुष्य का मनुष्य का जो सामान्य तापमान होता है शरीर का वो होता है 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट, और यदि आप सेल्सियस में नापे तो 37.3 डिग्री सेंटीग्रेड जो है आपके पास जो है सेल्सियस में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुत्ते के काटने से कौन सा रोग हो जाता है? ये आपको पता है कि कुत्ते और बंदरों के जो काटने से जो है आपको रेबीज हो जाता है। तो रेबीज की बीमारी कुत्ते के काटने और बंदरों के काटने से हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जो सॉरी आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय जो योग दिवस है वो मनाया जाता है। यहाँ पर ये योग है, इसे आप योग कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है हर साल मनाया जाता है 21 जून को। 21 जून को हर साल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? आपको पता है कि 2020 से 22 तक जो है कोविड पूरे भारत में काफ़ी फैला रहा, तो उसके कारण जो है काफ़ी लोगों की मृत्यु भी हुई। तो कोविड से जो है शरीर के आपके जो लंग्स होते हैं, फेफड़े होते हैं, ये आपके लंग्स पर अटैक करता है, तो इससे ये, ये अंग प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेपेटाइटिस वायरस के संचरण का मुख्य कारण क्या है? यानी कि हेपेटाइटिस जो वायरस होता है वो किस कारण होता है? तो हेपेटाइटिस जो होता है यानी कि पीलिया, आपके दूषित पानी का, दूषित पानी को पीने से ये पीलिया हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमेह के कारण शरीर का कौन सा अंग खराब हो जाता है? यानी कि शुगर से जो डायबिटीज से जो है शरीर का कौन सा अंग खराब हो जाता है? तो आपका जो पेनक्रियाज है इस पे ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, तो ज़्यादा डायबिटीज़ होने से ये पेनक्रियाज खराब हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई थी? वर्ल्ड हेल्थ जो ऑर्गेनाइजेशन है इसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा रक्त समूह यूनिवर्सल डोनर माना जाता है? यानी कि कौन सा ऐसा ब्लड ग्रुप है जो सभी को जो है अपना रक्त दे सकता है? तो ओ ऐसा जो रक्त समूह है जो सभी को अपना रक्त दे सकता है, और ए भी ऐसा रक्त समूह है जो सभी से रक्त ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये लगभग हमने यहाँ 25 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, तो इसमें से आपके एग्जाम के लिए कौन से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं तो मैं आपको बता दूँ, इसमें आपके एग्जाम के लिए और एक मनुष्य का सामान्य तापमान 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट। और जो इसमें ये क्वेश्चन है कि एक दिन में व्यक्ति को छः से आठ घंटे तक नींद नींद लेनी चाहिए और एड्स की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। और एनीमिया की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, किसकी कमी के कारण एनीमिया हो जाता है, हीमोग्लोबिन की कमी के कारण। और हाइजीन शब्द किस देश से लिया गया है, तो ये ग्रीक शब्द से लिया गया है, ग्रीक देवी के नाम पर। और जो विश्व स्वास्थ्य दिवस है हर साल मनाया जाता है सात अप्रैल को, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ डे सात अप्रैल को मनाया जाता है। और व्यक्तिगत स्वच्छता किसके सहायता करती है, तो ये आकर्षक व्यक्तित्व के निर्माण में सहायता करती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार साबुन से हाथ कितनी देर तक धोने चाहिए, लगभग 20 से 30 सेकंड तक ये हमें हाथ अपने अच्छी तरह से धोने चाहिए। और हाइजीन या हाइजिया से लिया गया है जिसका अर्थ है अच्छी तरह से रहना, तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। स्वच्छ भारत अभियान जो है चलाया था महात्मा गांधी के डेढ़ सौवें जन्म दिवस पर, तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है। और व्यक्तिगत स्वच्छता के लिए आपको पता है कि आपकी पूरी पर्सनैलिटी में आपकी अच्छी नींद होनी चाहिए, अच्छा आपका खाना पीना होना चाहिए और आपकी अच्छे से अपनी स्किन का आप ध्यान रखते हो और बालों और त्वचा को अच्छी तरह से आप उनकी देखभाल करते हो तो ही व्यक्ति जो है स्वस्थ माना जाता है, तभी उसकी पर्सनैलिटी जो है वो पर्सनल हाइजीन अच्छा होता है। तो वर्ल्ड हैंड जो हैंड हाइजीन जो दिवस है वो मनाया जाता है पाँच मई को हर साल। तो ये लगभग हमने 25 क्वेश्चन यहाँ डिस्कस किए हैं। अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लग रही हो और हमारी मेहनत आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और इसी प्रकार और लाइक करो और इसी प्रकार के वीडियो आपके लिए हम डेली लेकर आते रहेंगे और इसी प्रकार से आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हम आपके लिए आगे चलकर पुलिस फॉरेस्ट गार्ड की भी तैयारी करवाएंगे और, और इसी प्रकार आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन पर प्रेस करके लेटेस्ट नोटिफिकेशनों के लिए आप हमसे जुड़ सकते हो। धन्यवाद। आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो।